हेलो फेंट्स वेल्कम टू में यूट्यूब चैनल माई नेम इस सुन्दीब माजी आज हम इस देव फोर में करने जा रहे एक सिनरी को कैसे कालर करना होता है तो सिनरी कालर करने से पहले उसको ड्रॉ कर लेना होगा जैसे की देख रहे पूरा कॉपी के बीच में से एक लाइन और उसके बाद उपर बेड़ बना लेगे हम उसके बाद फ्रेस पानी लेके पूरो स्काई पे देना हो ठीक है एक फी जगा छोड़ नहीं चाहिए पूरा स्काई में आच्छे से पहले आप पानी दे दीजिए पा कॉपी को थोड़ा अशा उपर की तरफ कर लीजिए इस जैसे इस में क्या होता है पानी कॉपी पे कहीं जम जाए तो नीचे तरफ आज जाएगा ठीक है नहीं तो पानी आगर कहीं पे जमा हुआ रह गया तो उस पे कालर को खरब कर देगा और उसके बाद बुशन ग्लू ना सब्दीक करके अँपर की तरफ देना हुआ और अभी भी कॉपी को ऊजब्स करके रहें और जहां तक कालर आता है उसके बाद से पानी देग'll ताच करके नीच़ तरफ की चिलीजिए वो कालार अपने आप नीचे दरफ स्प्रेड हो के आ जाएगा और कहीं पर भी अगर ज्यादा खली रहे गया तो इस पर बाद में थोड़ा सब कालार दे सकते हैं और कहीं पर अगर पनी जम जाए तो उसको द्रास से उठा लेगा कि उसके बाद थोड़ा सा सैप्रीन निश कर लेंगे है और सैप्रीन अच्छे से देने के बाद बिल्कुल बॉड़ार अच्छे से होना चाहिए कि उसके बाद सैप्रीन के साथ थोड़ा सा पूर्शी अन ब्लू मिक्स कर लेंगे सैप्रीन को थोड़ा डीप करने के लिए और और वो डीप कलर पुरा ट्री में जितने तक उसका लाईने ट्री का वो पुरा कवर करतेंगे जो लोग के लिए बहुत ही फायदेवान होने जा रहा है और अभी तक जो डे थ्री तक जितने सारे ड्राइंग किया हैं उसमें कभी भी स्काई का कलर कैसे होता है यह नहीं दिखाए तो इसमें पहली बाद दिखा रहा हूं में द्यान से दिखिएगा और उसके बाद डीप ग्रिन करने के बाद लेमोनी यलो को थोड़ा दे देना है और लेमोनी यलो के साथ थोड़ा अशा सैप क्रिन मिंस करके वह हम लाइट क्रिन बना लेके यह देख रहे हैं लेमोनी यलो के साथ थोड़ा साथ सैप क्रिन मिंस करके लाइट क्रिन हो गया और नीचे तरब देन देते जाहिए और आपको चाहिए थोड़ा वड़ी बनाना है तो इसके सथ थोड़ा सो पुष यान ब्लू नेशनी घुरे हैं करेंगे लिए हम पूशे अन ब्लू का इसके बाद दोज़त डीप करने के लिए हम पूशे अन ब्लू का इसनमल करेंगे करेंगे जो लोग अभी नए हैं मेल चानल पर प्लीज सब्सक्राइब कीजिए आने वाले दीनों में आपको बहुत सारे इसी वाटर कलर के ऊपर ट्यूटरियल वीडियो मिलेगा थैंक यू फ्लीज सब्सक्राइब लाइक से अ